बड़ा झटका है। और इसी बीच एक और बड़ी अपडेट आप तक पहुंचा दें, उड़ीसा से ये बड़ी खबर, दर्शक कृपया ध्यान दें, उड़ीसा में 24 साल का पटनायक राज जो है वो खत्म होगा।
हम्म।
BJP को 78 सीटों पर बढ़त मिल रही है। तो देखिए कहीं BJP को नुकसान मिल रहा है तो कहीं लाभ भी होता हुआ नजर आ रहा है। हमारे साथ एग्जीक्यूटिव एडिटर मनोज सैनी जुड़े हुए हैं। मनोज जी देखिए, यूपी की हम बात करते हैं तो बड़ा झटका है इस बार BJP के लिए, लेकिन उड़ीसा जैसे राज्य की अगर बात करते हैं तो देखिए चौबीस साल का पटनायक यहां पर राज जो है वो खत्म होने जा रहा है। किस तरह से देख पा रहे हैं आप?
देखिए, कुछ सीटों पर भारतीय जनता पार्टी ने कुछ स्टेट में बड़ा अच्छा काम किया था। जैसे साउथ की तरफ भारतीय जनता पार्टी गई
जी
हम्म।
तो ये तो नहीं कहता मैं कि सीट में बहुत ज़्यादा वो कन्वर्ट हुआ है, लेकिन इतना ज़रूर है कि वोट शेयर जब हम देख रहे हैं तो कुछ साउथ में भी भारतीय जनता पार्टी को सफलता मिली। इसी तरह उड़ीसा को बहुत पहले से चिन्हित BJP ने किया था और लंबे समय से, करीब मैं देख रहा हूँ दस पंद्रह साल से BJP लगातार वहाँ मेहनत कर रही थी। और BJP की एक खासियत होती है कि वो जब हारती है या जीतती है उसी दिन से अपने चुनाव की अगली तैयारियां शुरू कर देती। जिस तरह प्रधानमंत्री खुद वहाँ निगाह बनाए हुए थे, अमित शाह जी निगाह बनाए हुए थे, तो उससे लग रहा था कि इस बार कुछ अलग होगा। दूसरा एक सबसे बड़ा सेहत का जो मुद्दा उठा बीजू पटनायक जी का, कि वो नहीं बल्कि उनके साथ काम कोई और करते, तो इसको, इस मुद्दे को बता पाने में अंतिम दौर में भी भारतीय जनता पार्टी सफल रही। और कोई भी स्टेट का मतदाता हो वो यही चाहता है कि हमारा मुख्यमंत्री जिस तरह से बीजू पटनायक काम कर रहे थे वो जनता के दिलों में राज करते थे, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उनकी सेहत शायद जनता ये समझ रही थी कि हमें जिस रफ्तार के साथ आगे बढ़ना है वो नहीं हो पा रहा, और BJP उसको बता पाने में बहुत सफल रही। और निश्चित रूप से 24 साल का वनवास भी खत्म होगा, भारतीय जनता पार्टी की सरकार वहाँ पे बनने जा रही है। और दूसरा, उड़ीसा से हम लोकसभा की सीटें भी देखते हैं तो उड़ीसा से सबसे ज़्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी को वहाँ से मिली है।
हम्म।
और नहीं तो यदि आज उड़ीसा ठीक नहीं रहा होता तो कुछ चीज़ें और अलग होती, हो सकता है कि फिर इंडिया गठबंधन अपनी बढ़त बनाते हुए दिखाई देता।
हम्म।
तो उड़ीसा ने बहुत साथ दिया है भारतीय जनता पार्टी।
बिल्कुल मनोज जी, और इसीलिए ये चुनाव जो है वो बेहद ही दिलचस्प होता हुआ नजर आ रहा है। कई रिकॉर्ड टूट चुके हैं पहले की, हालांकि कहीं झटके हैं तो कहीं पर कुछ और ही देखने को मिल रहा है।
बिल्कुल। लेकिन एक एक अच्छी बात है कि एक राज्य बढ़ गया BJP का, हितेश जी।
बिल्कुल, आंध्र भी बढ़ गया है
आंध्र प्रदेश में भी हमारी सरकार
हम्म।
जी, ये भी बढ़ रहा है।
बनने जा रही है,
वो वो गठबंधन की सरकार इसे हम कह सकते हैं, लेकिन ये तो प्योरली BJP इसको लीड कर।
गठबंधन। नहीं, लेकिन वो एनडीए का गठबंधन है, तो इसीलिए आप उसको लेकिन मत कहिए।
हाँ।
<laughs> वो हम लोग संयुक्त रूप से चुनाव लड़े हैं वहाँ।
लेकिन लेकिन सर लेकिन सर अगर राजनीति के पन्ने पटले पलटे जाएं तो कहीं पर ऐसा भी देखने को मिलता है कि हाथ जो है झटकने में कोई कमी नहीं रहती है गठबंधन की सरकार जहां होती है।
नहीं नहीं, वहाँ हमारा एनडीए का गठबंधन है और वो लंबा और पक्का गठबंधन है, प्री पोल अलायंस जिसको बोलते हैं,
हम्म, ठीक। हम्म।
चलिए देखेंगे कब तक ये गठबंधन रहेगा।
वो कोई पोस्ट पोल नहीं। नहीं रखिए साहब, आप क्यों नज़र लगा रही हैं यहाँ से?
चलिए आगे बढ़ाते हैं और आपको कुछ तस्वीरें दिखाते हैं अब छिंदवाड़ा की।
पहले एक प्रतिक्रिया जी, कांग्रेस के मेहमान भी हमारे साथ, एक प्रतिक्रिया जरूर लेना चाहिए जी।
यहाँ पर बिल्कुल हम्म, हम्म, हम्म।
सक्सेना जी।
हाँ, सक्सेना जी आप क्या कुछ कहेंगे? मैंने देखा कि आप ताली बजाते हुए नजर आए जब अयोध्या की बात हुई, लेकिन मैं तब आपसे चर्चा नहीं कर पाया था। आप क्या कुछ कहेंगे सर?
नहीं, ताली मैंने इसलिए बजाई कि सांप्रदायिकता को नकारा।
हम्म। हम्म।
फैज़ाबाद की जनता ने, और इसलिए मैंने ताली बजाई कि इस देश का जो मुस्तकबिल है वो सर्वधर्म समभाव का है, वो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई का है, इस देश के जन जन का है, हर धर्म और जाति का है।
हम्म। हम्म।
और वहाँ पर जो धर्म और जाति का कार्ड BJP ने खेला था उसको वहाँ की जनता ने नकारा, इसलिए मैंने ताली बजाई।
हम्म। हम्म। नहीं, राम मंदिर बनना ठीक नहीं था? वो तो ठीक।
राम मंदिर बनना बहुत अच्छा है, पर जिस तरह से बनाया गया, जिस हठधर्मिता से बनाया गया, जिस तरह से शंकराचार्यों की बात को नकारा गया, वो हमारे हिंदू धर्म के सबसे बड़े धर्माचार्य हैं, उनकी बात पत्थर की लकीर की तरह होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा कि ये धर्म सम्मत नहीं है, ये वेद सम्मत नहीं है, ये शास्त्र सम्मत नहीं है, शिखर नहीं बना है, अधूरा मंदिर है, पोष मात्र है, अभी इसमें ये मंदिर का निर्माण नहीं हो सकता, प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो सकती।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर क्योंकि मैंने कहा एक हठ धर्मिता थी, एक कार्ड खेला जा रहा था कि हम राम मंदिर के नाम पर सरकार बनाएंगे, तो उसको फैज़ाबाद की जनता ने नकारा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
भगवान राम का मंदिर बना हम सब के लिए अच्छा है, हम सब भगवान राम के भक्त हैं।
हम्म।
मैं रोज़ सुबह उठता हूँ तो पूजा करता हूँ, हनुमान जी की पूजा करता हूँ, मेरे जो आ, आराध्य देव हैं उन सबकी पूजा करता हूँ।
ठीक। हम्म।
तो उससे कोई पूजा पूजा करना पूजा करना मेरा आस्था का विषय है, मेरा व्यक्तिगत विषय है, पर उसको मैं देश पर और समाज पर नहीं थोपना
चलिए बिल्कुल, राम तो सभी के हैं और जी बिल्कुल, मुझे लगता है सर कि राम जी
नहीं, लेकिन पहले जो लोग कहते थे कि कांग्रेस ने गलती की राम मंदिर में जाने का जो आ, निमंत्रण वो ठुकरा दिया, कम से कम वो लोग नहीं कहेंगे अब जिस तरह के।
चाहता हूँ, उसको वोट की राजनीति नहीं बनाना चाहता। नहीं देखिए, मैं मैं तो केवल ललित आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि ना तो कांग्रेस पार्टी ने राम मंदिर के की प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को ठुकराया, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का जो इवेंट था उसको ठुकरा ठुकराया।
हाँ। हम्म। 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 ठीक। हम्म।
अगर वो इवेंट नहीं होता, सारे हमारे शंकराचार्य जी वहां होते गर्भगृह में, वो वहां पर पूजा अर्चना करते, प्राण प्रतिष्ठा करते, निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी क्या सारे लोग, सारे देश के लोग वहां जाते।
हम्म। हम्म। हितेश जी, आप अब आप अब आप आरोप नहीं लगा पाएंगे ये कि उन्होंने ये निमंत्रण
देखिए
देखिए, आरोप प्रत्यारोप की बात नहीं
ठुकराया।
देखिए
है।
नहीं, लेकिन अब अब तो फैजाबाद जीत नहीं पाए।
मैं समझता हूं भगवान राम भगवान राम जो हैं सभी आरोपों प्रत्यारोपों और सभी तरह की, जिसे कहना चाहिए ना, जो
हम्म। ठीक। हितेश जी।
जी मैं बोलूं?
चालबाजियां हैं, जो राजनीति में हम वोट की राजनीति करना चाहते हैं, उससे परे हैं। भगवान राम पूज्य हैं और वो
हम्म।
चलिए चलिए इसी
ठीक जी।
इस देश की आस्था का विषय है।
बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, रोकना चाहूंगी, चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन इसी बीच एक बड़ी खबर।